जय माता दी। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे साल 2024 में पड़ने वाली रक्षाबंधन के बारे में। सावन पूर्णिमा का व्रत किस दिन रखना है, स्नान दान कब करना है, पूर्णिमा तिथि कब से कब तक रहेगी और भद्रा कब से कब तक रहेगी, राखी बांधने का शुभ मुहूर्त इस दिन कब से कब तक रहने वाला है। रक्षाबंधन के दिन भद्रा काल का त्याग किया जाता है। भद्रा का समय रक्षाबंधन के लिए बिल्कुल निषिद्ध माना जाता है, क्योंकि हिंदू मान्यताओं के अनुसार सभी शुभ कार्यों के लिए भद्रा का त्याग किया जाना चाहिए। सभी हिंदू ग्रंथ और पुराण खासकर व्रतराज भद्रा समाप्त होने के बाद रक्षाबंधन विधि करने की सलाह देते हैं। भद्रा पूर्णिमा तिथि के पूर्व अर्ध भाग में व्याप्त रहती है, इसलिए भद्रा काल समाप्त होने के बाद ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाना चाहिए। अपराह्न का समय रक्षाबंधन के लिए अधिक उपयुक्त माना जाता है, जो कि हिंदू गणना के अनुसार दोपहर के बाद का समय होता है। अगर अपराह्न के समय भद्रा काल हो तो उस समय रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाया जाता। ऐसे में प्रदोष काल के समय रक्षाबंधन का त्यौहार मनाने की सलाह दी जाती है। भद्रा काल के समय में राखी बांधने से अशुभ फलों की प्राप्ति हो सकती है, इसलिए जब प्रातः काल में भद्रा हो तब भी भद्रा समाप्त होने के बाद ही राखी बांधनी चाहिए। हर साल सावन महीने की पूर्णिमा को रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है और साल 2024 में 19 अगस्त सोमवार को सावन पूर्णिमा है। इसी दिन रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाएगा और इसी दिन सावन पूर्णिमा का उपवास भी रखा जाएगा। पूर्णिमा का स्नान दान भी इसी दिन किया जाएगा। पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी 19 अगस्त सोमवार की सुबह तीन बजकर चार मिनट से और 19 अगस्त सोमवार की रात को ही ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर तिथि समाप्त हो जाएगी। अब जानिए भद्रा काल के समय के बारे में। 19 अगस्त सोमवार को सुबह पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होने के साथ ही भद्रा भी लग जाएगी और भद्रा मुख का समय रहेगा सुबह दस बजकर तिरपन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक। भद्रा पूछ का समय रहेगा सुबह नौ बजकर इक्यावन मिनट से दस बजकर तिरपन मिनट तक और भद्रा काल समाप्त होने का समय रहेगा दोपहर एक बजकर तीस मिनट पर। इसके बाद से ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाएगा। और 19 अगस्त सोमवार को राखी बांधने का शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर डेढ़ बजे से लेकर रात नौ बजकर आठ मिनट तक, यानी कि कुल सात घंटे अड़तीस मिनट की अवधि रहेगी, जिसमें अपराह्न मुहूर्त रहेगा दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट से चार बजकर बीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी दो घंटे सैंतीस मिनट की। और प्रदोष काल का मुहूर्त रहेगा शाम छः बजकर छप्पन मिनट से रात नौ बजकर आठ मिनट तक। इस तरह से कुल दो घंटे ग्यारह मिनट की प्रदोष काल की अवधि रहेगी। आप इन मुहूर्तों में कभी भी अपने भाई को राखी बांध सकते हैं। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसी तरह की और अन्य जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।